हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं पूनम स्वागत करती हूं आपका let's vlog with Poonam में। आज मैं शेयर कर रही हूं आप सबके साथ एक अनोखी मिठाई जो हम बहुत ही कम समय में और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ बनाकर तैयार करेंगे। तो इस दिवाली खाइए बिना मिलावट वाली मिठाई। तो चलिए बनाते हैं। मिठाई बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक कटोरी भर करके भुने हुए चने। ये मार्केट में बड़े आसानी से मिल जाते हैं। इसका मैंने छिलका उतार लिया, अच्छे से रगड़ के बड़े आसानी से निकल जाता है इसका छिलका। अब लेंगे हम मिक्सी का जार। हमें यहाँ पर इसको पीस लेना है, बिल्कुल फाइन सा इसका पाउडर बना लेना है। और यहाँ पर देखिए मैंने इसको यहाँ पर अच्छे से पीस लिया, एकदम से फाइन पाउडर इसका बनकर तैयार हो गया है। मैं इसको दिखाती हूँ कितने अच्छे से इसका पाउडर बन के तैयार हुआ है, बहुत ही अच्छे से बनकर। अगर आपको लगे कि इसमें कोई पीस बचा है तो आप इसको छान के ले सकते हैं और दोबारा से उसको पीस लीजिए। लेकिन ये यहाँ पर अच्छे से पीस चुका है, इसको मैं अलग से एक बर्तन में निकाल लूँगी। उसके बाद यहाँ पर लेंगे हम थोड़े से काजू। यहाँ पर सात आठ काजू, आठ दस बादाम लिए हैं। इनको भी हमें दरदरा पीस कर लेना है, ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है। देखिए यहाँ पर अगर एक दो पीस इसके दिखाई दे रहे हैं तो ऐसे ही ये सही रहेंगे। तो अब यहाँ पर हम लड्डू बनाने की करते हैं तैयारी। यहाँ पर दो चम्मच के करीब हमने घी लिया है। अब इस जैसे ही हमारा यहाँ पर घी गर्म होगा, इसमें डाल देते हैं हमने जो पाउडर बनाया था चने का, वो इसमें डाल देते हैं। और इसे हमें लो फ्लेम पर चलाते हुए भूनना है, ज़्यादा देर नहीं भूनना क्योंकि ये चने जो हैं पहले से भुने हुए हैं तो बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो गई है। सिर्फ दो मिनट के लिए हमें इसे लगातार चलाते हुए भूनना है। इसमें हमें यहाँ पर घी की कमी लग रही है, अब इसमें हम थोड़ा सा घी और ऐड करेंगे। यहाँ पर दो चम्मच के करीब और घी डाला है। हमें घी यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा करके ही डालना है क्योंकि एक बार में ज़्यादा घी डल जाएगा तो उसे मैनेज करना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा, इसलिए हमें यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा करके ही घी डालना है, जैसे ज़रूरत महसूस होगी उसी के हिसाब से। और देखिए यहाँ पर सिर्फ एक मिनट के और बाद यहाँ पर अच्छे से ये भुन गया। अब यहाँ पर कर देंगे हम गैस की फ्लेम को बंद और हमें इसे लगातार एक मिनट और चलाना है गैस को बंद करने के बाद, क्योंकि यहाँ पर हमारा जो बर्तन है वो अभी भी गर्म है और ये नीचे लगने का डर है। अब ये थोड़ा सा जैसे ही ठंडा होगा इसमें हम डाल देते हैं आधा कटोरी भर करके ये बूरा लिया है। ये पिसी हुई चीनी भी ले सकते हैं इसकी जगह पे आप। और ये काजू बादाम जो हमने पीस के डाले थे वो इसमें डाल देते हैं। और दो चम्मच के करीब यहाँ पर डाला है नारियल का बुरादा। इसकी जगह पे आप जो नारियल होता है उसको भी कद्दूकस करके इसमें डाल सकते हैं। और इन सभी चीज़ों को हम यहाँ पर कर देते हैं अच्छे से मिक्स। अब यहाँ पर थोड़ा सा ये सूखा सूखा लग रहा है तो अच्छे से बाइंड नहीं हो रहा है, तो इसलिए हम इसमें डालेंगे एक चम्मच के करीब यहाँ पर घी। घी आप देख करके ही डालें थोड़ा थोड़ा। अभी भी ये बैटर थोड़ा गर्म है तो मैंने इसलिए इसको ऐसे ही डाल दिया। अगर ये ठंडा हो जाए तो आप घी को गर्म करके डाल सकते हैं। ये देखिए अच्छे से अब ये लड्डू बन रहे हैं। अभी हमें यहाँ पर लड्डू की शेप देते हुए यहाँ पर अच्छे से लड्डू बना देने हैं गोल गोल और इसी तरह से हम सारे लड्डू बनाकर तैयार कर लेंगे। यहाँ पर हमें लड्डू बनाने के लिए लगभग पाँच चम्मच के करीब यहाँ घी लगा है। इसी तरह से देखिए बहुत ही कम घी में यहाँ पर हमारे अच्छे से लड्डू बनकर हो गए हैं तैयार। इसी तरह से हम सारे लड्डू बनाकर तैयार कर लेंगे। तो लीजिए बढ़िया से लड्डू और बहुत ही कम समय में और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ बढ़िया सी मिठाई बनकर हो गई है तैयार। तो बिना किसी मिलावट के इस दिवाली पर घर पर ही बनाइए मिठाई और घर पर ही खाइए और दूसरों को भी खिलाइए। बताइए आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी रेसिपी थोड़ी सी पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड कमेंट कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए मैं एक आपको तोड़ के दिखाती हूँ कितने अच्छे बने हैं, बहुत ही बढ़िया बने हैं, टेस्ट बहुत ही अच्छा आया है। आप बनाएंगे तो आपको खुद पता चल जाएगा। Thank you, bye.